Hello guys, welcome to our channel Erick Computer. मेरा नाम है vipin giri। फ्रेंड्स, मैंने आपको कई वीडियो में आपको dual boot operating system install करने बताया है, जैसे कि Windows plus Kali Linux, Windows plus Linux base Ubuntu या विंडोज़ के साथ Android operating system जैसे Windows plus Bills operating system या विंडोज़ प्लस प्राइम ओएस। मैंने ऐसे आप, आपके लिए काफ़ी वीडियो बनाए हैं जिसमें आपको Dual Boot करना बताया है। दोस्तों, हम Dual Boot तो इंस्टॉलेशन कर लेते हैं, बट अगर हमें Dual Boot को रिमूव करना हो तो हम कैसे करेंगे? इस केस में काफ़ी लोगों को कुछ प्रॉब्लम आती है, यानी कि वो ड्राइव तो डिलीट कर देते हैं अंदर से जिस पे हमारा प्राइम ओएस linux या उबंटू वगैरह इंस्टॉलेशन हो, बट फिर भी जैसे ही हम सिस्टम को रिस्टार्ट करते हैं हमारे सामने Dual Boot की स्क्रीन दिखती है, यानी कि grub bootloader. Grub boot loader को कैसे हम परमानेंटली रिमूव करें जिससे कि हमारा सिस्टम पूरी तरह से Dual Boot से रिमूव हो जाए, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो गाइस, ये जो वीडियो होने वाली है ये जीपीटी पार्टीशन स्कीम वालों के लिए, एमबीआर वालों के लिए मैं अलग से एक और वीडियो बना दूंगा। फिलहाल ये जीपीटी पार्टीशन स्कीम वालों के लिए। आपके सिस्टम का क्या पार्टीशन स्टाइल है वो हम देख लेते हैं। तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है और डिस्क मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने डिस्क मैनेजमेंट ओपन हो जाएगा। ये विंडो 11 या 10 दोनों के लिए सेम प्रोसेस होने वाला है। आ-, आप यहाँ पर जो डिस्क हमारी जो हार्ड ड्राइव या एसएसडी है उसकी, उसको सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाएंगे। यहाँ पर आप वॉल्यूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं जो पार्टीशन स्टाइल है वो यहाँ पर जीपीटी शो हो रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर एक EFI system partition बना हुआ है। ये EFI system partition GPT partition style वालों में ही बनता है। तो आप देख सकते हैं हमारे, हमारे पास एक सी ड्राइव है, एक डी ड्राइव है और उसके साथ ई ड्राइव है। मैं आपको दिस पीसी ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमारे पास सी, डी और ई। ई ड्राइव में लास्ट वीडियो में हमने एक प्राइम ओएस को इंस्टॉलेशन करके बताया था Dual Boot को, तो आज उसी को हम इस वीडियो में रिमूव करने वाले हैं Dual Boot से। तो यहाँ पर ई ड्राइव में हमारा प्राइम ओएस इंस्टॉलेशन है जो कि रो दिखा रहा है। डी ड्राइव में हमारा डाटा है जो कि अभी फिलहाल ब्लैंक है, डाटा मान सकते हैं कि बिना किसी डाटा को नुकसान पहुंचाए Dual Boot को रिमूव करेंगे। और इसके अलावा आप देख सकते हैं इसमें EFI partition हमारा बना हुआ है और सी ड्राइव है। तो गाइस, एक बार मैं आपको सिस्टम को रिस्टार्ट करके दिखा देता हूं कि Dual Boot का हमारा जो इंटरफेस है वो किस तरह से इसमें आ रहा है जिसको हम रिमूव करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पर हम सिस्टम को एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे। रिस्टार्ट होने के बाद आप देख सकते हैं Dual Boot इस तरह से आता है। अभी हमारे सिस्टम में प्राइम ओएस इंस्टॉल है और विंडो 11 इंस्टॉल है। ये एक तरह का grub bootloader होता है जिसको हम पूरी तरह से रिमूव करेंगे इस वीडियो में, यानी कि Dual Boot को। ओनली हम विंडोज 11 रहने देते हैं। तो अभी हम वापस विंडो 11 को ऑन कर देते हैं और विंडो 11 पर हम वापस जाते हैं। तो यहाँ पर हमने विंडो 11 को ऑन कर लिया है।
ओके गाइस, यहाँ पर हमारा सिस्टम रिस्टार्ट होके आ चुका है। जो मैं आपको यहाँ पर मेथड बताने वाला हूँ, इस मेथड से आप पूरा Dual Boot को पूरी तरह से रिमूव कर सकते हैं, चाहे आपके विंडोज़ 10 हो या 11 हो, उसके साथ प्राइम ओएस इंस्टॉल हो, बिल्स इंस्टॉल हो, काली linux हो, उबंटू हो, सेम बहुत ही ईजी तरीके से आप उसको Dual Boot को परमानेंटली रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पर हम एक बार डिस्क मैनेजमेंट एक बार अगेन ओपन कर लेते हैं। स्टार्ट पे हम राइट क्लिक करेंगे, डिस्क मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके गाइस, यहाँ पर मैं आपको पहले डिटेल दे चुका हूँ कि सी ड्राइव हमारी विंडोज़ 11 की है, ई ड्राइव यहाँ पर हमारी प्राइम ओएस की है और डी ड्राइव में हमारा एज ए डाटा है। और जो हमारा ई एफ आई फोल्डर है इसमें हमारा grub bootloader का फाइल है, जिससे कि हमारा जब भी हम सिस्टम को रिस्टार्ट करते हैं Dual Boot का operating system यहाँ पर शो करता है। तो स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, कोई भी स्टेप आप मिस ना करें। गाइज अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको विंडोज़ प्लस आर प्रेस करना है, रन कमांड में जाना है। रन कमांड पे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है disk part. Disk part type करने के बाद जस्ट आपको ओके पे क्लिक करना है, येस पे क्लिक करना है। अब हमारे सामने यहाँ पर एक डिस्क पार्ट ओपन होके आ चुका है। तो गाइस यहाँ पर आपको टाइप करना है list volume, L I S T volume, V O L U M E, और एंटर पे क्लिक कर देना है। आपके सामने यहाँ पर जितने भी आपके सिस्टम में डिस्क के वॉल्यूम होंगे वो यहाँ पर शो कर जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्क वॉल्यूम, वॉल्यूम 0 से लेकर वॉल्यूम 3 शो कर रहा है। सी ड्राइव एज अ हमारा विंडोज़ का विंडो 11 का पार्टीशन है जो कि हेल्थी दिखा रहा है। ई ड्राइव में हमारा प्राइम ओएस है जो कि रो दिखा रहा है, अगर आप इसको फाइल सिस्टम देखें, और बाकी वॉल्यूम 2 इसमें हमारा एज अ डाटा है। बात करें वॉल्यूम 3, और जो वॉल्यूम 3 है ये आपका सिस्टम पार्टीशन है 100 एम बी का, जो कि आप देख सकते हैं जिसमें हमारा grub bootloader इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पर हम थोड़ा और इसको इजी बनाने के लिए जो हमारा ई ड्राइव है जिसमें हमारा प्राइम ओएस इंस्टॉल है इसको डिलीट ही कर देते हैं। तो राइट क्लिक करते हैं और डिलीट वॉल्यूम के ऑप्शन पे जाते हैं और येस क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, सॉरी, जो हमारा ई ड्राइव था जिसमें हमारा प्राइम ओएस इंस्टॉल था उसको हमने पार्टीशन को डिलीट कर दिया, अनलॉकेटेड कर दिया।
पार्टीशन को डिलीट करने के बाद अगर हम अब सिस्टम को रिस्टार्ट करते हैं तब भी हमें यहाँ पर Dual Boot देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी हमने grub bootloader को पूरी तरह से रिमूव नहीं किया। तो उसका पूरी तरह से रिमूव करने का हम प्रोसेस यहाँ पर देख लेते हैं।
तो अगेन हम एक बार फिर से, आ, यहाँ पर लिस्ट वॉल्यूम को अगेन यहाँ पर टाइप करते हैं और एंटर पे क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अब पहले जो जीरो से लेके थ्री तक था, अब यहाँ जीरो से लेके टू थ्री यानी कि हमारा जो वन वाला था हेल्थी पार्टीशन, जिस जो रो पार्टीशन था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है, देख सकते हैं। पर हमारे लिए जो अभी काम का पार्टीशन है सिस्टम पार्टीशन, यानी कि ये हमारा वॉल्यूम थ्री है, ये हमारे लिए काम का पार्टीशन है। तो इसको हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर हम टाइप करेंगे सिलेक्ट वॉल्यूम, जो भी आपका वॉल्यूम है स्पेस देके आपको वॉल्यूम टाइप करना है। यहाँ पर थ्री वॉल्यूम यहाँ पर शो कर रहा है तो मैं यहाँ थ्री टाइप कर सकता हूँ। आपके केस में टू थ्री वन ऐसे कुछ भी हो सकता है। तो बट आपको जो वॉल्यूम थ्री सिस्टम वाले पार्टीशन को यहाँ पर चेक करना है। तो जस्ट मैं आपको एंटर कर देता हूँ। ओके गाइस, यहाँ पर हमारा जो वॉल्यूम थ्री था वो सेलेक्ट हो चुका है, यानी कि वॉल्यूम थ्री में हमारा सिस्टम पार्टीशन है जिसमें grub boot इंस्टॉल है। तो अब इसको हम एक ड्राइव लेटर यहाँ पर असाइन करेंगे। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे असाइन लेटर और स्पेस देखिए लेटर और इक्वल टू, और यहाँ पर ड्राइव लेटर हम यहाँ पर टाइप कर देंगे एफ ड्राइव, यानी कि सी और डी और ई ये तीनों हमारे यहाँ पर यूज हो चुके थे, क्योंकि अभी हमारा ई यहाँ पर ब्लैंक है, फिर भी मैं यहाँ पर एफ ड्राइव और यहाँ पर एंटर पे क्लिक देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर हमने एक एफ ड्राइव क्रिएट कर दी है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ ड्राइव यहाँ पर शो हो रही है। तो एक बार मैं दिस पीसी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने एफ ड्राइव आ चुकी है, जो कि हमारा सिस्टम पार्टीशन है। गाइज अगर मैं इसको ओपन करना चाहूँ तो ये ओपन नहीं होगा हमारा एडमिनिस्ट्रेटर परमिशन होने के बाद भी। तो इसको हम, इसको भी हम एक कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू इसको ओपन करेंगे और इसके अंदर जो हमारा grub bootloader का फोल्डर है उसको रिमूव करेंगे। तो उसके लिए हम अगेन चलते हैं कमांड प्रॉम्प्ट के, इसको मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ और स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, टाइप करते हैं C M D. C M D यानी कि कमांड प्रॉम्प्ट को हमको run as a administrator open करना है। तो यहाँ पर इसको मैं run as a administrator open कर देता हूँ, येस पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर हमें जो हमारा ड्राइव लेटर है, यानी कि ड्राइव लेटर हमारा कौन सा है सिस्टम पार्टीशन का एफ, तो हमें उस ड्राइव लेटर पर यहाँ पर आ जाना है। तो यहाँ पर मैं एफ प्रेस करूँगा, सेमी कॉलन करूँगा और एंटर पे क्लिक कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं हम एफ ड्राइव पर आ चुके हैं। आपके केस में एफ जी एच आई कोई भी केस हो सकता है, तो आपको जस्ट यही कमांड आपको फॉलो करना है। इसके बाद हम यहाँ पर टाइप करेंगे डी आई आर, यानी कि डायरेक्टरी देखेंगे कि एफ ड्राइव के अंदर कौन कौन से फोल्डर हैं।
तो गाइस आप देख सकते हैं इसके अंदर दो फोल्डर बने हैं और कुछ फाइलें, जैसे कि ई एफ आई फोल्डर है और एक बूट फोल्डर है। तो हमारा जो मेन फोल्डर है वो ई एफ आई फोल्डर है, तो हमें ई एफ आई फोल्डर पे आ जाना है। तो यहाँ पर हमें सी डी स्पेस और टाइप करना है ई एफ आई और एंटर कर देना है। अब हम ई एफ आई फोल्डर के अंदर आ चुके हैं यहाँ पर, और ई एफ आई फोल्डर के अंदर के बाद हम अगेन यहाँ पर डायरेक्टरी यहाँ पर टाइप करेंगे डी आई आर और एंटर पे क्लिक करेंगे। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर अब ई एफ आई फोल्डर के अंदर हमें एंड्रॉयड फोल्डर हमें यहाँ पर शो हो रहा है। एंड्रॉयड फोल्डर वही फोल्डर है जो कि हमारा Dual Boot को रन कर देता है। हमको इस एंड्रॉयड फोल्डर को यहाँ से डिलीट कर देना है। तो इसको डिलीट करने के लिए अगेन हम एक कमांड टाइप करेंगे। तो वो कमांड क्या है वो देख लेते हैं हम, R M D I R space slash S और स्पेस देके यहाँ पर हम फोल्डर का नाम देंगे एंड्रॉयड, एंड्रॉयड और एंटर पे क्लिक कर दे देंगे। एंड्रॉयड हमारा वही फोल्डर है जिसके अंदर हमारा grub bootloader इंस्टॉल है। जस्ट एंटर पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद ये आपसे पूछ रहा है आर यू श्योर, तो यहाँ पर हम वाई प्रेस करेंगे और अगेन हम एंटर पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमारा यहाँ पर फोल्डर डिलीट हो चुका है। इसको चेक करने के लिए अगेन हम डी आई आर यहाँ पर टाइप कर देते हैं और अब आप देख सकते हैं इसके अंदर हमारा एंड्रॉयड का फोल्डर यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो गाइस अब हम एक बार सिस्टम को अगेन रिस्टार्ट करते हैं जिससे कि हमें पता लग जाए कि हमारा Dual Boot पूरी तरह से रिमूव हो चुका है। तो इसको मैं जस्ट यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ और जो आप यहाँ पर एफ ड्राइव अभी देख रहे हैं, सिस्टम को रिस्टार्ट करके हम अगेन आएंगे तो ये भी यहाँ से ऑटोमेटिकली यहाँ पर हाइड हो चुका होगा। और चलो एक बार हम सिस्टम को रिस्टार्ट करके देख लेते हैं। और जो हमारा अनलोकेटेड पार्टीशन है इसको हम वापस हम सी ड्राइव में मर्ज भी कर सकते हैं या इसको हम एज ए एक और ड्राइव बनाकर डाटा स्टोरेज में यूज ले सकते हैं। तो मैं सिस्टम रिस्टोर करने के बाद भी ये प्रोसेस आपको आगे बताता हूँ। तो जस्ट मैं अभी यहाँ पर सिस्टम को रिस्टार्ट करता हूँ।
ओके गाइस, यहाँ पर मैं अब मैं सिस्टम को रिस्टार्ट करने जा रहा हूँ। पहले स्टार्टिंग में हमने सिस्टम को रिस्टार्ट किया तो हमारे सामने grub bootloader ऑप्शन आ रहे थे। अब जस्ट मैं सिस्टम को रिस्टार्ट करूंगा तो डायरेक्टली हमारा रिस्टार्ट हो गया विंडो 11 ओपन हो जाएगा, यानी कि अब हमें grub bootloader यहाँ पर हमारे सामने नहीं आएगा। तो गाइस आप देख सकते हैं सिस्टम रिस्टार्ट हो चुका है और डायरेक्टली हमारे सामने अब विंडो 11 ऑन हो रहा है, यानी कि grub bootloader पूरी तरह से रिमूव हो चुका है।
तो गाइस यहाँ पर हमारा सिस्टम रिस्टार्ट होकर आ चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी एफ ड्राइव थी यानी कि सिस्टम पार्टीशन वो भी यहाँ पर रिमूव हो चुका है। अगेन हम डिस्क मैनेजमेंट में चलते हैं, राइट क्लिक कर कर स्टार्ट पे, और यहाँ पर हम डिस्क मैनेजमेंट में जाएंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर अगेन हमारा जो एफ ड्राइव था वो वापस सेम का सेम हो गया, यानी कि हाइड हो गया है। इसके बाद मैंने आपको बताया था जो हमारा अनलोकेटेड पार्टीशन था, आप इसको एज ए राइट क्लिक करेंगे, न्यू सिंपल वॉल्यूम पर जाएंगे, next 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 again next करेंगे।
आप देखेंगे हमारे सामने एक और ड्राइव यहाँ पर बनकर आ चुकी है, जिसको हम as a data storage use ले सकते हैं। आप चाहें अगर आपको डाटा स्टोरेज नहीं चाहिए, आपको चाहिए कि ये वाला पार्टीशन अगेन हमारी सी ड्राइव में मर्ज हो जाए वापस, तो हम इसको वापस मर्ज कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं डिलीट वॉल्यूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, येस पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर सेम हमारा अनलोकेटेड हो गया है। मर्ज करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो भी ड्राइव आप मर्ज करें उसके बीच में कोई गैप नहीं होना चाहिए। जैसे मैं आपको यहाँ डी डी ड्राइव पे करूँ, क्लिक करूँ तो यहाँ पर एक्सटेंड वॉल्यूम का ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कि अगर इसके आगे हमारा अनलोकेटेड पार्टीशन होता तो ये वॉल्यूम हमारा एक्सटेंड हो जाता, बट आप राइट क्लिक पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक्सटेंड वॉल्यूम का ऑप्शन आ रहा है। तो गाइस तो गाइस यहाँ पर मैं आपको सी ड्राइव को एक्सटेंड करके दिखा देता हूँ, यानी कि ये पार्टीशन वापस हमारे सी ड्राइव में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं एक्सटेंड वॉल्यूम पे क्लिक कर देता हूँ, next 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 and finish. तो आप देख सकते हैं सी ड्राइव का यहाँ पर स्पेस हमारा जो पहले हमारा पचास जीबी हमने इसमें निकाला था प्राइम उससे बनाने के लिए, वापस इसी में चला गया। तो गाइज ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस मिलते हैं किसी और शानदार वीडियो में। Thank you.